Welcome to Study Watch. Study Watch में आपका स्वागत है। बिफोर यू रीड, आप पढ़ें इससे पहले। Discuss in the class, discuss करिए क्लास में। Do you like homework, क्या आपको होमवर्क पसंद है? Do you do it yourself, क्या आप इसे खुद करते हैं? और या डू यू गेट हेल्प, या आप मदद लेते हैं, या आप इसे खुद करते हैं या आप किसी की मदद लेते हैं। What homework do you usually have, किस तरह का होमवर्क आपके पास सामान्यतः रहता है। यूजुअली को हम क्या कह सकते हैं, जनरली या फिर normally. Who did Patrick's homework, Patrick का होमवर्क किसने किया? ये आपका चैप्टर फर्स्ट है Class 6 का। पैट्रिक का होमवर्क किसने किया? Patrick never did homework, too boring he said. Patrick कभी भी अपना होमवर्क नहीं करता था। टू बोरिंग ही सेड, वह कहता था कि ये बहुत बोरिंग है, ये बहुत उबाऊ है। He played hockey and basketball and Nintendo instead, और वो अपना होमवर्क करने के बजाय वो हॉकी खेला करता था, बास्केटबॉल और निंटेंडो खेलता था। इंस्टेड का मतलब होता है in place of. In place of working और doing his homework he was playing hockey, basketball and Nintendo. His teachers told him, उसके टीचर, उसके अध्यापक उसे बताया करते, Patrick do your homework और you won't learn a thing. Patrick अपना होमवर्क किया करो, नहीं तो तुम कुछ भी नहीं सीख पाओगे। और का मतलब यहाँ पर है अदरवाइज, नहीं तो तुम कुछ भी नहीं सीख पाओगे। एंड इट्स ट्रू, और ये सच भी था। Sometimes he did feel like an ignoramus, और वो कभी-कभी एक इग्नोरमस की तरह महसूस भी करता था। इग्नोरमस का मतलब फूल, इडियट, बेवकूफ़, जिसे हम कह सकते हैं। यहाँ पर इसका मीनिंग, अ, दी हुई है। ये इग्नोरमस का मतलब an ignorant person who lacks education, as एक अनभिज्ञ आदमी जिसे, अ, शिक्षा की जिसकी कमी हो, जो पढ़ा लिखा ना हो, तो हम उसे स्टूपिड या फिर एस गधा भी कह सकते हैं। But what could he do, वो कर ही क्या सकता था, लेकिन वह कर ही क्या सकता था। ही हेटेड होमवर्क, उसे होमवर्क से नफरत थी। Then one day he found his cat playing with a doll and he grabbed it away. तभी एक दिन उसने अपनी बिल्ली को एक छोटी गुड़िया के साथ खेलते हुए देखा। एंड और ही ग्रैब्ड इट अवे, और उसे इसने छीन लिया। ग्रैब्ड का मतलब सीज्ड सडनली एंड क्विकली, जल्दी से किसी चीज को ले लेना, छीन लेना। To his surprise it wasn't a doll, उसे आश्चर्य हुआ उसके कि ये एक गुड़िया नहीं थी। डॉल एट ऑल, यानी वो बिल्कुल भी एक गुड़िया नहीं थी। But a man of the tiniest tiniest size, बल्कि एक सबसे छोटे कद का आदमी। He Had a little wool shirt with old fashion breeches and a high tall hat much like a witch's. अब उस, उसने he had a little wool shirt, उसकी एक, उसकी एक छोटी ऊनी शर्ट थी और ओल्ड फैशन ब्रीचेस, जो पुराने ज़माने की ब्रीचेस होती हैं वो उसकी ब्रीचेस थी। ओल्ड फैशन को हम कह सकते हैं नॉट मॉडर्न, ठीक है, आउटडेटेड, आउट ऑफ फैशन कह सकते हैं। एंड हाई टॉल हैट, और उसकी जो टोपी थी वो हाई टॉल थी, ऊँची लंबी टोपी थी, लाइक विचेस, जैसे कि जादूगरनियों की, जादूगरों की होती है। विचेस का मतलब विच मतलब जादूगर, जादूगर। ही येल्ड, वह चिल्लाया। येल्ड का मतलब क्या होता है? Shout in a loud way, जोर से चिल्लाना। तो ही येल्ड, वह जोर से चिल्लाया, सेव्ड मी, मुझे बचा लीजिए या मुझे बचाओ। Don't give me back to that cat, मुझे दोबारा उस बिल्ली को मत देना। I will grant you a wish, मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूँगा। आई प्रॉमिस यू दैट, मैं तुमसे वादा करता हूँ। देखिए यहाँ पर राइमिंग जैसा इन्होंने बनाया है, जैसा हमने देखा कि to his surprise it wasn't a doll, ऊपर डॉल एट ऑल, उसके बाद ये ब्रीचेस एंड विचेस, यहाँ पर इसका राइमिंग है, और उसके बाद कैट और दैट। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये राइमिंग के साथ इस स्टोरी को लिखी गई है। अगला देखते हैं, Patrick couldn't believe how lucky he was. Patrick को यकीन नहीं हो रहा था, वो विश्वास नहीं कर पा रहा था कि वो कितना लकी था, कितना भाग्यशाली था। Here was the answer to all of his problems, यही उसके सारी समस्याओं का जवाब था, सारी समस्याओं का हल उसे यहीं पर लग रहा था। सो ही सेड, इसलिए उसने कहा, only if you do all my homework till the end of the semester, that's 35 days. सिर्फ तभी अगर तुम मेरा होमवर्क कर दो सेमेस्टर के खत्म होने तक, जो 35 दिन बचे हैं, दैट्स 35 डेज बचे हैं, तब अगर तुम कर दो तो मैं तुम्हें उसको नहीं दूँगा, बिल्ली को। If you do a good enough job, अगर तुम थोड़ी सी भी अच्छा काम कर देते हो, I could even get A's, मुझे एज भी मिल सकता है, मेरा जो ग्रेड है वो एज ए में आ सकता है। The little man's face wrinkled like a dishcloth thrown in the hamper. उस छोटे आदमी का चेहरा ऐसे सिकुड़ा, रिंकल्ड का मतलब सिकुड़ा, लाइक डिस्क्लोथ, जिससे बर्तन साफ करते हैं उसे डिस्क्लोथ कहते हैं, उस डिस्क्लोथ ऐसा जैसे उसे हैम्पर में या फेंक दिया जाए, बास्केट में फेंक दिया जाए, वैसा उसका मुँह बना हुआ था। He kicked his legs and doubled his fists. उसने अपने पाँव ज़मीन पर पटके, यानी उसने किक मारी, एयर किक मारी, और डबल्ड हिज फिस्ट, और अपनी जोर से उसने मुट्ठी बांधी। डबल फिस्ट का मतलब जोर से मुट्ठी बांधना। And he grimaced and scowled, और उसने मुँह बनाया। ग्रिमेस्ड का मतलब होता है make faced, and scowled, scowled का मतलब होता है look in a angry way, गुस्से से देखना। उसने मुँह बनाया और गुस्से से देखा। एंड पर्स्ड हिज लिप्स, और उसने अपने होठ भी सिकोड़ लिए।
Pursed lips का मतलब पर्स्ड का मतलब कॉन्ट्रैक्ट उसने अपने होठ भी सिकोड़ लिए। ओह, अरे am I cursed but I will do it क्या मुझे, मैं श्रापित हूँ? मैं, लेकिन फिर भी मैं इसको करूँगा। एम आई कर्स्ड को जब गुस्से से अपशब्द भी बोलते हैं ऑफेंसिव वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं, तब भी इस तरह के कही जाती है। कहने का मतलब he was very angry and true and true to his word और अपने वचन का पक्का, अपनी बातों का पक्का दैट कि that little elf began to do Patrick's homework और वो छोटा आदमी, वो छोटा बौना एल्फ को हम कह सकते हैं छोटा बौना, उस होम पैट्रिक का होमवर्क करने लगा। Except there was one glitch सिवाय बस एक परेशानी के। तब उसमें एक परेशानी आने लगी। ग्लिच का मतलब होता है टेक्निकल फॉल्ट देखिए यहाँ पर दिया हुआ है। A fault in in a machine that prevents it from working properly कि कोई खराबी आ जाए मशीन में जो उसे चलने ना दे। यहाँ पर ग्लिच का मतलब प्रॉब्लम से है। तो एक, लेकिन सिवाय एक प्रॉब्लम के क्या थी वो? The elf did not always know what to do elf को एल्फ को उस सुपर नेचुरल क्रिएचर को डिड नॉट ऑलवेज नो उसे पता, हमेशा पता नहीं होता था कि व्हाट टू डू कि क्या करे। एंड ही नीडेड हेल्प और उसे मद, मदद की ज़रूरत थी। हेल्प मी हेल्प मी मेरी मदद करो मेरी मदद करो ही वुड से वह कहता। एंड और Patrick would have to help और पैट्रिक को उसकी मदद करनी पड़ती इन वॉट एवर वे चाहे जिस तरह से भी। पैट्रिक को उसकी मदद चाहे जिस तरह से भी करनी पड़ती। I don't know this word the elf squeaked while reading Patrick's homework Patrick का होमवर्क पढ़ते समय वो कहता, वो स्क्वीक्ड वह इस, हम इसको हाई पिच्ड साउंड कह सकते हैं, ज़ोर से चिल्लाना कर्कश आवाज़ में। जब वो पैट्रिक का होमवर्क पढ़ते समय वो ज़ोर से चिल्लाए और कहता I don't know this word इस इस शब्द का मतलब मुझे नहीं पता है। गेट मी अ डिक्शनरी मेरे लिए एक डिक्शनरी लाओ। नो नहीं व्हाट्स इवन बेटर उससे भी कुछ बेहतर। Look up the word and sound it out by each word और डिक्शनरी देखो, पहले तो वो कहता कि मेरे लिए डिक्शनरी लाओ, फिर इरादा इरादा बदल देता और कहता नहीं नहीं, डिक्शनरी मत लाओ, उससे भी बेहतर, उससे भी ठीक ये होगा कि लुक अप द वर्ड उस वर्ड को देखो, शब्द को देखो और उस उस लेटर बाय वो ईच लेटर उसका अक्षर एक एक अक्षर ज़ोर ज़ोर से बोलो। When it came to maths जब मैथमेटिक्स की बारी आई, जब गणित की बारी आई Patrick was out of luck Patrick बदकिस्मत था अनफॉर्चुनेट था। What are times table times tables क्या थे उसके? द अर एल्फ श्रीक्ड एल्फ ज़ोर से बोला। देखिए श्रीक का मतलब है gave a short high pitched cry ज़ोर से चिल्ला करके बोला। What are time tables time tables क्या है? तो इसी का मतलब स्क्वीक्ड भी हो सकता है, जो भी आपने ऊपर पढ़ा था squeaked squeaked and shrieked both are सिनोनिम हम कह सकते हैं उसको एक दूसरे के। We elves never need that हम एल्व्स लोगों को, हम सुपर नेचुरल क्रिएचर्स को हमें इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है, हमें मैथ की ज़रूरत नहीं पड़ती। टाइम टेबल वगैरह हमारे यहाँ कुछ नहीं होता है। And addition and subtraction and division and fractions हमारे यहाँ ना ये सब नहीं चलता है, ना एडिशन जोड़, ना घटाना, सब्ट्रैक्शन, ना भाग और ना ही फ्रैक्शंस। ठीक है। Here sit down beside me, तुम मेरे बगल में यहाँ बैठ जाओ। You simply must guide me, तुम सिर्फ मुझे गाइड करो, मुझे थोड़ा सी, थोड़ी सी मेरी मदद करो। Elves know nothing of human history, elves जो होते हैं उन्हें मानव इतिहास के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। To them it's a mystery, उनके लिए ये एक रहस्य है। मिस्ट्री का मतलब सीक्रेट, रहस्य है। हिस्ट्री उनके लिए एक मिस्ट्री है। So the little elf already a shouter just got louder, इसलिए जो छोटा एल्फ था, पहले तो वो शाउटर था, चिल्लाने वाला था, अब जस्ट गॉट लाउडर, अब वो और ज़्यादा जोर से बोलने लगा, और ज़्यादा लाउडर हो गया और जोर से बोलने। Go to the library, library जाओ। I need books, मुझे किताबों की ज़रूरत है। मोर एंड मोर बुक्स, और ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा किताबों। एंड और you can help me read them too, और तुम उसमें, उसे पढ़ने में, उन सारी बुक्स को पढ़ने में भी मेरी मदद कर सकते हो। As a matter of fact, as a matter of fact मतलब actually every day in every way that little elf was a snag, was a nag. और हर दिन और हर तरह से, in every day, in every way का मतलब हर तरह से, हर दिन वो छोटा एल्फ जो था वो एक नैग था, वो एक नुइसेंस था, एक परेशान करने वाला आदमी था। नैग का मतलब देखिए, one who troubles someone all the time by complaining और asking them to do something. कोई ऐसा आदमी, वन हु ट्रबल्स समवन, वो जिस किसी को परेशान करे हर वक्त, all the time, by complaining, शिकायत कर करके, पूछ पूछ करके या फिर कुछ करने के लिए, तो उसे बोलते हैं नैग। तो वो दिन ब दिन अब नैग हो जा रहा था। Patrick was working harder than ever, Patrick पहले से कहीं ज़्यादा मेहनत कर रहा था। एंड और वॉज इट अ ड्रैग, क्या ये ड्रैग था, क्या अब ये ड्रैग था? कहने का मतलब ये जो होमवर्क था क्या अब ये अनइंटरेस्टिंग हो गया थी, अब ये तो हो था, अब यानी ये इंटरेस्ट उसे आ रहा था। He was staying up nights, वह रात भर जागता। हैड नेवर फेल्ट सो वियरी, और इतना ज़्यादा कभी इससे पहले उसने थका नहीं महसूस किया। वियरी का मतलब होता है थका हुआ, tired. Was going to school with his eyes puffed and bleary, और वो स्कूल जाया करता उस अपनी फूली हुई और ब्लेरी आंखों के साथ, यानी वो रात भर जागता और वो बहुत थक जाता, वो सही से सोता नहीं पढ़ते पढ़ते, तो उसकी आंखें थोड़ी सी सूज जाती और थोड़ी सी ब्लेरी हो जाती। ब्लेरी को हम कह सकते हैं जब हम बहुत थके हुए जब रहते हैं, नींद पूरी नहीं रहती, झपकी लेते हुए रहते हैं, तो हम इसको यहाँ पर कह सकते हैं कि blurry.
फाइनली अंत में the last day of school arrived और आखिरी दिन स्कूल का आ गया। एंड और the elf was free to go और अब जो एल्फ था वो जाने को आज़ाद था, फ्री था। As for homework there was no more, so he quietly and slyly slipped out the back door. देखिए यहाँ पर भी मोर और डोर का राइमिंग है यहाँ दोनों वर्ड का। एज फॉर होमवर्क, क्योंकि वो जाने के लिए फ्री था, क्योंकि एज फॉर होमवर्क, जहाँ तक होमवर्क की बात थी, देर वाज नो मोर, अब वो बचे नहीं थे, वो ख़त्म हो गए थे, फिनिश हो गए थे। सो, इसलिए ही क्वाइटली, वो चुपके से और स्टिल्थली, स्लिली का भी मतलब होता है सिक्रेटिवली, चुपके से, अननोटिस तरीके से खिसक लिया बैक डोर, पिछले दरवाजे से वो निकल गया। Patrick got his A's, Patrick को ए मिल गया, उसकी ग्रेड क्या आई, एज आ गई। हिज क्लासमेट्स वर अमेज्ड, और उसके जो क्लासमेट्स थे उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ, वो बहुत आश्चर्यचकित हुए। His teachers smiled and were full of praise, और उसके जो टीचर्स थे वो उसे देखकर मुस्कुराए और उससे उसकी बहुत तारीफ की। यहाँ पर देखिए अमेज्ड और प्रेज का भी राइमिंग है। एंड हिज पेरेंट्स, और उसके पेरेंट्स के बारे में देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा है, तो अब देखिए उनके पेरेंट्स का क्या कहना है। एंड हिज पेरेंट्स, और उनके पेरेंट्स का, दे वंडर्ड, उन्हें आश्चर्य हुआ, what had happened to Patrick, Patrick को ऐसा क्या हो गया, उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ। He was now the model kid, अब वो एक आदर्श बच्चा बन गया था, मॉडल किड बन गया था। क्लीन्ड हिज रूम, अपना कमरा साफ करता। डिड हिज चॉर्स, अपने पूरे दिन के काम करता। चॉर्स का मतलब होता है, देखिए यहाँ पर दिया है चॉर्स की meaning, work that must be done every day, वो काम जो दे रोज करना होता है। मस्ट ऑफन बोरिंग, जो अक्सर बोरिंग हो, जैसे उठना, नहाना, धोना, खाना, सब चॉर्स में है। इसे हम डेली रूटीन भी कह सकते हैं। Did his daily routine task, daily routine task को हम चॉर्स भी कह सकते हैं। तो डिड हिज चॉर्स, और उसने अपने चॉर्स भी वो पूरा करता। वॉज चीयरफुल, हमेशा खुश रहता। नेवर र्यूड, कभी भी किसी से बदतमीजी ना करता, ठीक है। र्यूड का मतलब होता है इम्पोलाइट, वो कभी किसी से इम्पोलाइट तरीके से बात नहीं करता। Like he had develop a whole new attitude, और ऐसा लगता था कि वो उसने बिल्कुल नया ही एक एटीट्यूड डेवलप कर लिया है। वोल न्यू का मतलब कंप्लीट न्यू एटीट्यूड उसने डेवलप कर लिया। देखिए एटीट्यूड का मतलब यहाँ पर है अ फीलिंग अबाउट समवन है और समथिंग, किसी चीज़ को देख करके उसे सोचने का और महसूस करने के तरीके को हम एटीट्यूड कहते हैं। यू सी, देखो, इन द एंड, अंत में, Patrick still thought he had made that tiny man do all his homework. Patrick को अंत तक, अभी तक उसे यही लगता था कि उस छोटे से आदमी ने ही उसका सारा होमवर्क किया है, उसी ने ही सब करवाया है।
बट लेकिन I will share a secret मैं तुमसे एक रहस्य साझा करता हूँ, बांटता हूँ। Just between you and me बस ये रहस्य सिर्फ तुम्हारे और मेरे बीच में है। It wasn't the elf ये एल्फ नहीं था, वो सुपर नेचुरल क्रिएचर था, वो नहीं था। Patrick had done it himself Patrick ने ही अपना होमवर्क सारा सब कुछ किया था, उस एल्फ ने कुछ नहीं किया था। कैरोल मूर की ये स्टोरी थी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, ठीक। अगर आप चाहते हैं कोई और भी पढ़े तो उसे शेयर कीजिएगा, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा इंकरेजमेंट है, उससे हमें और अच्छा करने की हमें ताकत मिलती है।